नमस्कार। दिल्ली की सरकार arvind kejriwal और केंद्र सरकार के बीच में तनातनी कम होने का नाम नहीं ले रही है। शुक्रवार की देर शाम केंद्र सरकार ने एक अध्यादेश जारी किया था, जिसमें दिल्ली सरकार के अधिकारों में एक बार फिर से कटौती की गई थी। इसके बाद arvind kejriwal की सरकार और aam aadmi party केंद्र सरकार पर लगातार हमलावर हो गई है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि अगर भारतीय संविधान में लोकतंत्र के हत्यारों के लिए सजा का प्रावधान होता तो पूरी बीजेपी को फांसी पर लटकाया जा सकता था। भगवंत मान यही नहीं रुके। इसके बाद उन्होंने पंजाबी भाषा में भी कई अन्य ट्वीट किए और उन्होंने तंज कसते हुए बीजेपी के बारे में कहा कि देश को तीस इकतीस राज्यपाल और एक प्रधानमंत्री द्वारा चलाया जाए। चुनाव पर करोड़ों रुपए खर्च करने का क्या फायदा है। aam aadmi party इस अध्यादेश के बाद से लगातार बीजेपी पर हमलावर है। विपक्ष की आवाज को दबाकर लोकतंत्र की मूल भावना से खेलने का आरोप वह बीजेपी पर लगा रही है। भगवंत मान ने कहा कि केंद्र सरकार देश में लोकतंत्र के मूल्यों को अपूरणीय क्षति पहुंचाई है। पूरे देश और यहां के लोगों के लिए यह बहुत खतरनाक है। arvind kejriwal ने भी केंद्र सरकार पर जबरदस्त निशाना साधा। arvind kejriwal ने शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया और उन्होंने केंद्र सरकार पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, उसके अगले ही दिन केंद्र सरकार ने सोच लिया था कि अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को पलट देना है। अब जैसे ही सुप्रीम कोर्ट बंद हो गया है, केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर आ गई और 11 मई के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को उसने पलट दिया। arvind kejriwal यहीं पर नहीं रुके। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार का यह अध्यादेश पूरी तरह से गैर कानूनी और गैर संवैधानिक है। यह लोकतंत्र के खिलाफ है। kejriwal ने कहा कि हमने सुना है कि केंद्र सरकार आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ पुनर्विचार याचिका दायर की है, लेकिन अध्यादेश लाने के बाद इस याचिका का क्या मतलब रह जाता है। इस याचिका की सुनवाई तो तभी हो सकती है जब वो अपना अध्यादेश वापस ले लें। दरअसल यह सारा विवाद दिल्ली में अधिकारियों की ट्रांसफर और पोस्टिंग से जुड़ा हुआ है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट का 11 मई को फैसला आया था और उसने यह सारे अधिकार दिल्ली सरकार को सौंप दिए थे, जिसके बाद अब केंद्र सरकार ने अध्यादेश जारी कर यह सारे अधिकार उपराज्यपाल को वापस दे दिए हैं। इसी पर यह लेकर राजनीतिक संग्राम छिड़ा हुआ है। सरकार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली संशोधन अध्यादेश 2023 लेकर आई है। इस अध्यादेश के तहत दिल्ली में सेवा दे रहे दानिक्स कैडर के ग्रुप ए अधिकारियों के तबादले और उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए राष्ट्रीय राजधानी लोक सेवा प्राधिकरण का गठन किया जाएगा। अब आपको यह भी बता दें कि इस प्राधिकरण में कौन-कौन लोग शामिल होंगे। प्राधिकरण में तीन सदस्य शामिल होंगे। इसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्य सचिव, दिल्ली के गृह प्रधान सचिव शामिल रहेंगे। मुख्यमंत्री को इस प्राधिकरण का अध्यक्ष बनाया गया है। इस प्राधिकरण को सभी ग्रुप ए और दानिक्स के अधिकारियों के तबादले और उनकी नियुक्ति से जुड़े हुए फैसले लेने का अधिकार दिया गया है, लेकिन इस पर आखिरी मुहर जो लगेगी वह दिल्ली के एलजी यानी कि उपराज्यपाल की होगी।
अगर उपराज्यपाल को प्राधिकरण का लिया फैसला ठीक नहीं लगता है तो उसे बदलाव के लिए वापस लौटा सकते हैं। फिर भी अगर मतभेद जारी रहता है तो अंतिम फैसला उपराज्यपाल का ही होगा। इस प्राधिकरण को सभी ग्रुप ए और दानिक्स के अधिकारियों के तबादले और उनकी नियुक्ति से जुड़े फैसले लेने का सभी हक होगा, लेकिन इस पर आखिरी मुहर जो होगी वह उपराज्यपाल यानी दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर की होगी। अगर उपराज्यपाल को प्राधिकरण का लिया गया फैसला ठीक नहीं लगता है तो वो उसे बदलाव के लिए वापस लौटा सकते हैं और इसके बाद भी अगर मतभेद जारी रहता है, बना रहता है, तो इस पर अंतिम फैसला उपराज्यपाल यानी कि एलजी का ही होगा। तो एक तरह से देखें तो फिर दिल्ली सरकार से सारे अधिकार लेकर के यह उपराज्यपाल के पास ट्रांसफर किया जा रहा है, शिफ्ट किया जा रहा है। केंद्र सरकार का कहना है कि दिल्ली देश की राजधानी है और दिल्ली पर पूरे देश का हक है, इसलिए हम दिल्ली को ऐसे नहीं छोड़ सकते। उन्होंने केंद्र सरकार ने यह भी आरोप लगाया कि पिछले कुछ समय से arvind kejriwal ने दिल्ली के प्रशासनिक गरिमा को नुकसान पहुंचाया है। इस वजह से दिल्ली पर अधिकार के लिए उन्होंने अब यह अध्यादेश जारी किया है। लेकिन arvind kejriwal ने कहा है कि वह केंद्र सरकार के इस अध्यादेश को चुनौती देंगे और इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। उन्होंने कहा कि वह इसे यहीं तक नहीं छोड़ेंगे। अब हम आपको यह भी बता देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने जो 11 मई को फैसला दिया था उसमें क्या था। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने 11 मई को दिल्ली सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया था। इसमें अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग का अधिकार दिल्ली सरकार के पास होना चाहिए। दिल्ली की चुनी सरकार के हर अधिकार में उपराज्यपाल का दखल नहीं होना चाहिए। पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और जमीन का अधिकार दिल्ली सरकार के पास नहीं रहेगा। राज्य के मामलों में केंद्र का इतना दखल न हो कि नियंत्रण उसी के हाथ में चला जाए, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। दिल्ली भले ही पूर्ण राज्य ना हो, लेकिन इसके पास कानून बनाने के अधिकार हैं। अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद केंद्र सरकार का यह अध्यादेश ने एक नए राजनीतिक बवाल को जन्म दिया है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में गर्मी की छुट्टियां हो गई हैं तो दूसरी तरफ केंद्र सरकार ने इसी बीच में यह अध्यादेश जारी किया है। इस पर इसके टाइमिंग को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। तो दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट करके आप हमें बताएं कि केंद्र सरकार का यह अध्यादेश क्या दिल्ली पर अधिकार पाने की कोशिश है, राजनीतिक बाजी है, या फिर arvind kejriwal के आरोप झूठे हैं। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।